Hello friends, welcome to the concept YouTube channel. मेरा नाम है Vishal Chauhan और UPSC CSE prelims के लिए इंडियन art and culture की हमने जो सीरीज शुरू करी है उसमें आज हम Indian Paintings में Central Indian and Rajput schools of paintings को पढ़ने जा रहे हैं। यानी अभी तक हमने म्यूरल पेंटिंग्स फिर मिनिएचर पेंटिंग्स कवर करी, अब हमें Central Indian और राजपूत स्कूल ऑफ पेंटिंग्स को कवर करना है, ठीक है। लेकिन आज के टॉपिक पर बढ़ने से पहले मैं स्टूडेंट्स को बताना चाहूंगा, अगर उन्होंने अभी तक प्रीवियस सेशंस को कवर नहीं किया है, so make sure they watch each and every previous video. Ancient history और मेडिवल इंडियन हिस्ट्री प्रीलिम्स के लिए टॉपिक जो है वो कवर हो चुके हैं, ठीक है। उसके अलावा मॉडर्न और कल्चर की सीरीज हमारी चल रही है, मेक श्योर कि आप हर एक सेशन को थॉरली फॉलो करें, उनमें जो पूछे गए सवाल है उनके जवाब मुझे कमेंट में जरूर दें और अपना फीडबैक जरूर प्रोवाइड करें कि आपको सेशन अच्छे लग रहे हैं, बुरे लग रहे हैं, जैसा भी फील कर रहे हैं, ठीक है। उसके अलावा इन सभी सेशन के पीडीएफ आपको कहां से मिलेंगे? मेरे Telegram Channel Chauhan sir history, right. और सभी Special क्लासेस, जिन Special क्लासेस में मैं लाइव आता हूं और उन लाइव क्लासेस में हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को डिस्कस कर चुके हैं ऑलरेडी, और अभी जो है वो फिलहाल हमारी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज चल रही है art and culture और मॉडर्न हिस्ट्री की। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में हम मेडिवल और एंशिएंट को कवर कर चुके हैं। सो, अगर आपने Special क्लासेस नहीं ज्वाइन करी है मेरे साथ, सो मेक श्योर कि आप Special क्लासेस में जरूर आएं। Special क्लासेस के लिंक आपको मेरे Telegram Channel से मिलेंगे, जिसमें अगर आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की सीरीज नहीं लगाई है तो मैं हाईली रिकमेंड करूंगा कि 2010 से 2020 तक के क्वेश्चंस तो आप डेफिनेटली फॉलो करें। उसके अलावा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज अभी हमारी चल रही है art culture की और मॉडर्न की, सो फॉलो कीजिए, बहुत जरूरी है आपके लिए, प्रीलिम्स के लिए बहुत ज्यादा फायदा करने वाले हैं आपको ये। उसके अलावा अगर आप मुझे कोई भी डाउट अपना मैसेज करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पर आप मुझे डीएम कर सकते हैं, इसी सेम नाम से आपको मैं इंस्टाग्राम पर मिल जाऊंगा। UPSC CSE से रिलेटेड आपका कोई अगर डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा अगर आप अपने घर की कंफर्ट में बैठकर UPSC CSE के लिए थॉरली प्रिपेयर करना चाहते हैं तो Unacademy लेकर आया आपके लिए Subscription plans plus and iconic, जिसमें आपके पास daily live classes, highly structured courses, live test और क्विज, अनलिमिटेड एक्सेस जो है वो प्लस प्लान के फीचर रहेंगे। लेकिन प्लस से आइकॉनिक प्लान ऑब्वियसली आपको ज्यादा फीचर्स प्रोवाइड करेगा, जैसे कि personal guidance, test analysis, expert guidelines, study material and study planner, ये आइकॉनिक प्लान के फीचर रहेंगे, ठीक है। अगर आपको 10% का डिस्काउंट चाहिए तो डेफिनेटली आप मेरा कोड यूज करेंगे, that is Chauhan sir history. India के top educator से आपको पढ़ने का मौका मिलता है अगर आप सब्सक्राइब करते हैं Unacademy के प्लान्स को। और अभी अगर 26 मई से पहले पहले आप जीएस प्लस ऑप्शनल या आइकॉनिक जीएस प्लस ऑप्शनल को सब्सक्राइब करते हैं तो ऑप्शनल को सब्सक्राइब करने में आपको 25% डिस्काउंट मिलेगा, प्लस 10% डिस्काउंट मिलेगा अगर आप कोड यूज करते हैं मेरा, that is Chauhan underscore sir underscore history. और अगर आप प्लान कर रहे हैं कि मैं Subscription लूं, राइट, एक साल या दो साल का, so this is the right time to start your journey and this is the right time to subscribe, क्योंकि अभी जो है वो बहुत बेहतरीन ऑफर अवेलेबल है। मेक श्योर कि आप सब्सक्राइब करें, और अगर आप सब्सक्राइब कर रहे हैं या अगर आपका कोई और साथी सब्सक्राइब कर रहा है, सो मेक श्योर कि आप कोड यूज़ करें मेरा Chauhan sir हिस्ट्री, ताकि आपको मिले 10% का एडिशनल डिस्काउंट और मुझे मिले आप लोगों का सपोर्ट, जिस सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है। उसके अलावा weekly one on one personal mentoring बहुत बेहतरीन इनिशिएटिव Unacademy का, ये कोड यूज़ कीजिएगा। एक ईयर के बैचेस, दो ईयर के बैचेस, तीन और एनसीईआरटी बैचेस जो है वो शुरू हो चुके हैं। सब्सक्राइब कीजिए Unacademy की Subscription plans plus and iconic, ठीक है, जीएस प्लस ऑप्शनल, आपको डिस्काउंट तो मिल ही रहा है, प्लस ये सारे कोर्सेज आपको जो है वो अटेंड करने का मौका मिलेगा। और अगर आप एक साथ पेमेंट नहीं कर सकते हैं तो Unacademy लेकर आया बहुत बेहतरीन लोन फॉर UPSC आपके लिए, जिसमें जीरो रुपीज़ की प्रोसेसिंग फीस, कोई इंटरेस्ट नहीं लिया जाएगा आपसे, कोई हिडन चार्ज नहीं होगा, बहुत जल्दी अप्रूवल हो सकता है, बहुत मिनिमल सा पेपर वर्क और बहुत फ्लेक्सिबल सा टेन्योर। हर नई वीडियो के नीचे Unacademy की आपको ये लिंक मिल जाएगा, इस लिंक के माध्यम से आप पूरा लोन का प्रोसीजर जो है वो जान सकेंगे क्या है। So make sure you access, make sure you access this, right. उसके अलावा rise, world affair, Unacademy pathfinder बहुत बेहतरीन जो है वो टेस्ट सीरीज अवेलेबल है। Chauhan sir history code use करके एक्सेस कीजिए टेस्ट सीरीज को। और Unacademy Combat हर संडे होने वाला India's biggest scholarship test, right, जिसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है और टॉप रैंकर्स को बेहतरीन स्कॉलरशिप मिलती है। एनरोल करने के लिए कोड यूज कीजिए, that is Chauhan sir history. So let us start today's session. अभी तक हमने Indian Paintings में क्या पढ़ा? Indian Paintings की हमने शुरुआत होती हुई देखी म्यूरल पेंटिंग्स के साथ, और फिर हमने Indian Paintings को डेवलप होते हुए देखा मिनिएचर पेंटिंग्स। और मिनिएचर पेंटिंग्स में हमने पाया कि मिनिएचर पेंटिंग्स में इस्लामिक इंपैक्ट हमें ज़्यादा देखने को मिल रहा है, है ना। सो मिनिएचर पेंटिंग्स हमने मुगल हाउसेज में देखी, ठीक है, मुगल कोर्ट में मिनिएचर पेंटिंग बनती हुई देखी और डेक्कन स्कूल में मिनिएचर पेंटिंग बनती हुई देखी, राइट। लेकिन अब हमें मिडिवल इंडियन हिस्ट्री में पेंटिंग्स राजपूत और Central Indian जो रॉयल हाउसेज हैं उन्होंने किस तरह पेंटिंग को डेवलप किया, आज हमें ये समझना है। और यहाँ से आज के टॉपिक से क्या निकलने जा रहे हैं, बहुत सारे फैक्ट्स निकलने जा रहे हैं, ठीक है। सो आप ध्यान रखिएगा, art and culture में टाइप ऑफ क्वेश्चन का ध्यान रखना है ना, सिंस ये प्री ओरिएंटेड है। कॉन्सेप्ट हम जीएस वन में जाएँगे तो इन्हीं Indian Paintings को डिटेल में कॉन्सेप्ट पर ले जाऊँगा आपको, ठीक है। लेकिन सिंस ये सेशन प्री ओरिएंटेड है तो हमारे मोस्टली हम कोशिश करेंगे कि हम फैक्ट्स को अपने कंट्रोल में लाएँ, राइट। जितने भी फैक्ट्स हैं वो हम समझें अच्छे से उन फैक्ट्स को और ज़्यादा से ज़्यादा फैक्ट्स को कवर करें, क्योंकि art and culture का हमने जो ट्रेंड एनालिसिस किया, ठीक है, UPSC के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को कवर करने के बाद, तो हमें पता चला कि फैक्चुअल बेस्ड क्वेश्चन जो है वो UPSC बहुत सारा पूछ रहा है art and culture से, और Indian Paintings में से सवाल जो है वो निकल कर आ जाता है। सो हमारी कोशिश रहेगी कि मेजॉरिटी Indian Paintings को हम कवर करें। तो आज रा-, सभी राजपूत या almost every important Rajput school और Central Indian स्कूल्स को आज हम कवर करेंगे, राइट। सो पहला पॉइंट देखिएगा, unlike Mughal paintings which is primarily secular, the art of painting in central India, Rajasthan, Pahari region etcetera is deeply rooted in the Indian traditions, taking inspirations from Indian epics, religious texts like Puran, love poems in Sanskrit and other Indian languages, Indian folklore and works on musical themes. So, जो इस्लामिक पेंटिंग रही, अब इस्लामिक ट्रेडिशंस में मूर्ति पूजन और जानवरों के तरह, मतलब जानवरों को, जानवरों के रूप में रिप्रेजेंट करना जितना भी मतलब इस्लामिक ट्रेडिशन है वो सब जो है वो हराम है। दैट मीन्स इस्लामिक जितनी भी पेंटिंग्स हैं उसमें आपको इस्लामिक रिलीजियस जो है वो टच नहीं देखने को मिलेगा। इसलिए मुगल पेंटिंग्स आपको सेक्युलर इन नेचर देखने को मिलेगी, उसमें ज़्यादा आपको रिलीजियस टच नहीं देखने को मिलेगा। अगर रिलीजियस टच अगर आपको देखने को मिल भी रहा है तो वो हिंदुइज्म से रिलेटेड होगा, इस्लाम से रिलेटेड नहीं होगा। ठीक है, इस्लामिक टेक्स्ट जो है वो कुरान के बारे में, कुरान के जो टेक्स्ट हैं वो ज़रूर लिखे हुए हो सकते हैं, लेकिन पिक्टोरल रिप्रेजेंटेशन आपको नहीं देखने को मिलेगा because that is हराम इन इस्लाम, राइट। सो ये कोर डिफरेंस है। अगर आप हिंदू ट्रेडिशंस को देखेंगे पेंटिंग के, जैसे कि अगर आप Central Indian राजस्थान या राजपूती और पहाड़ी रीजन की पेंटिंग्स को अगर आप देखते हैं तो इनकी मेजॉरिटी थीम जो है वो इंडियन या हिंदू माइथोलॉजी से जुड़ी हुई है। ठीक है, अब हिंदू माइथोलॉजी कह लीजिए या उसके अलावा हिंदू जो सेक्रेड टेक्स्ट हैं जैसे कि रामायणा और महाभारत जो सेक्रेड एपिक्स हैं, इनमें जो कहानियां दी गई हैं उन कहानियों का रिप्रेजेंट करने की कोशिश की गई है। उसके अलावा ओवर द पीरियड जो संस्कृत स्कॉलर्स इंडिया के रहे हैं उन्होंने जो लव स्टोरीज लिखी हैं, राइट, उन लव स्टोरीज को उन्होंने जो एपिक्स और अन्य और कहानियां लिखी हैं, ठीक है, या उसके अलावा और अन्य धार्मिक ग्रंथों में दी गई जो भी माइथोलॉजिकल स्टोरीज या अन्य जितनी भी प्रेवलेंट ट्रेडिशनल फोकलोर है वो सभी पेंटिंग के रूप में रूप में रिप्रेजेंट करने की जो है वो ट्रेंड हमें सेंट्रल इंडिया, राजपूत और पहाड़ी स्कूल्स में देखने को मिलेगी। क्यों? क्योंकि जिस तरह का रूल है इस्लाम में कि आपको कोई भी रिलीजियस जो भी मतलब इवेंट्स हैं उनको आप पिक्चर में रिप्रेजेंट नहीं कर सकते, हिंदुइज्म में ऐसा नहीं है, बढ़ चढ़ कर रिप्रेजेंट कीजिए, उल्टा वो बेटर है हिंदुइज्म में। ठीक है, अलाउड भी है और बेहतर भी रहता है हिंदुइज्म के लिए। सो, हमें जो राजपूत पेंटिंग्स हैं उनकी मेन थीम आपको वैष्णविज्म, शैविज्म, शक्ति के अराउंड रिवॉल्व होती हुई नजर आ जाएगी। उसके अलावा प्रेम प्रसंगों के अराउंड यानी कि लव स्टोरीज के अराउंड रिवॉल्व होती हुई नजर आ जाएगी। उसके अलावा अन्य जितनी भी फोकलोर्स हैं इंडियन माइथोलॉजी से जुड़ी हुई या जो एपिक्स हैं महाभारत और रामायणा, इनसे रिलेटेड आपको देखने में मतलब जो ट्रेडिशनल जो पेंटिंग है वो इनके अराउंड आपको रिवॉल्व करती हुई नजर आ जाएगी।
बट देन अगेन आपको हिंदू स्टाइल ऑफ या, अ, Central Indian राजस्थानी या पहाड़ी स्टाइल ऑफ पेंटिंग आपको मुगल स्टाइल ऑफ पेंटिंग के साथ मर्ज होता हुआ नजर आएगा, क्योंकि इन्हीं सारे रीजन में मेजॉरिटीली इन्फ्लुएंस आपको मुगल एडमिनिस्ट्रेशन का नजर आएगा। तो यहाँ पर आपको मुगल एलिमेंट्स भी थोड़े-थोड़े देखने को मिलेंगे इनकी कोर्ट में, यानी कि राजपूत जो राजा है, महाराजा है, उनकी पोर्ट्रेट्स देखने को मिलेंगी, उनकी पोर्ट्रेट्स के पीछे, उनके सर के पीछे हेलो देखने को मिलेगा, जो कि आपको क्लियरली बताएगा कि ये मुगल पेंटिंग का जो है वो इन्फ्लुएंस देखने को हमें मिल रहा है, राइट। तो आज हम इन सारे पॉइंट्स को एक्सप्लोर करने जा रहे हैं। सो आई होप आपको बेसिक पता चला होगा कि किस किस तरह की पेंटिंग्स हमें देखने को मिल रही हैं। तो राजपूत पेंटिंग्स में ऑब्वियसली राधा कृष्णा, विष्णु, शिव, पार्वती के जीवन, राइट, और महाभारत और रामायण से रिलेटेड स्टोरीज, लव स्टोरीज, उसके अलावा जितने भी राग लिखे गए हैं म्यूजिकल, जितनी भी, जैसे मान लीजिए बहुत सारे राग लिखे हैं ना इंडियन स्कॉलर्स ने, उन रागों को स्टोरीज में रिप्रेजेंट करना, पिक्टोरल, पिक्टोग्राफिक स्टोरीज में रिप्रेजेंट करने की कोशिश की गई इन पेंटिंग्स के माध्यम से, राइट। लव पोएम्स को रिप्रेजेंट करने की कोशिश की गई है, जो ट्रेडिशनल फोकलोर्स रही हैं उनको पेंटिंग्स में रिप्रेजेंट करने की कोशिश की है, म्यूजिकल थीम्स को पेंटिंग में, नॉट जस्ट बाय कि उनको कैरेक्टराइज करके उन, उन म्यूजिकल, उन रागों में जो कहानी है उनको कैरेक्टर्स के रूप में रिप्रेजेंट तो किया ही है, लेकिन जैसे मान लीजिए कोई राग जो है वो बहुत अग्रेसिव है तो बहुत अग्रेसिव कलर्स का यूज, कोई राग जो है बहुत मेलोडियस तो है, मेलोडियस है तो बहुत मेलोडियस कलर्स का यूज किया गया, बहुत काम सॉफ्ट, अ, मतलब ब्रश स्ट्रोक्स का यूज किया गया। तो जैसा रागों का नेचर है वैसा ही पेंटिंग का नेचर हमें देखने को मिलेगा। खैर, लेकिन इस डेप्थ में हम जी एस वन में जाएंगे, ठीक है। प्री के लिए हमारे पास केवल फैक्ट्स होना जरूरी है, है ना। जो कंसेप्चुअल डेप्थ है वो हम जी एस वन में जाकर एक्सप्लोर करेंगे। आगे बढ़ते हैं। The cults of Vaishnavism, Shaivism, Shakti exercised tremendous influence on the pictorial, pictorial art of these pla-, pal-, uh, places, right? So Vaishnavism, Shaivism और शक्ति तो हिंदुइज्म से रिलेटेड है, तो वैष्णविज्म, शैविज्म, शक्ति जो है वो तीन मुख्य ब्रांचेज हो गई, right. Among these cults of Krishna was the most popular. सबसे पॉपुलर कौन सी है? नॉर्थ इंडिया में कृष्णा और साउथ इंडिया में आपको शैविज्म से रिलेटेड भी दिख जाएंगे, लेकिन मैक्सिमम पॉपुलर जो है वो नॉर्थ इंडिया में आपके कृष्णा से related, right. One which inspired patrons and artist. The themes of Ramayana and Mahabharata, the Bhagavata and Shiva Purana, Geet Govinda, Jai of Jayadeva and Rangmala etcetera जो है वो इंपॉर्टेंट थीम्स। तो रामायण, महाभारत, भगवत गीता में लिखे हुए मतलब इंस्टेंसेस को या स्टोरीज को रिप्रेजेंट किया गया, शिव पुराण में लिखी हुई स्टोरीज या जो मतलब जो भी इवेंट्स हुए हैं उनको रिप्रेजेंट किया गया। उसके अलावा रंगमाला रागमाला मतलब जो जितने भी डिफरेंट डिफरेंट राग हैं उनको पिक्टोग्राफिकली रिप्रेजेंट करने की कोशिश की गई है, ठीक है। तो आपको जितने भी आज मैं हाउसेज दिखाऊँगा या स्कूल ऑफ पेंटिंग्स दिखाऊँगा उन सब में आपको रागमाला की अलग-अलग इंटेंसिटी देखने को मिल जाएगी। रागमाला जो है वो सब फॉलो करते हुए नजर आएँगे, ऑलमोस्ट सभी, right. Provided a very rich field of painter who with his artistic skill and devotion made a significant contribution to the development of Indian painting. उस एक तो देखिए गुप्ता पीरियड के बाद जो रिवाइवल हुआ है संस्कृत लिटरेचर का, राइट, और वही पोस्ट गुप्ता पीरियड में कंटिन्यूड हुआ जो नॉर्थ इंडिया की शक्तियाँ हैं, जो हिंदू शक्तियाँ नॉर्थ इंडिया में डेवलप हुई, जैसे गुजर प्रतिहार डेवलप हुए, राइट, और गुजर प्रतिहारों के बाद राजपूत जो डेवलप हुए, इन सबने यानी कि with the increase of feudalism हुआ क्या, फ्यूडलिज्म होने की वजह से क्या होता है, छोटे छोटे पॉलिटिकल सेंटर डेवलप होते हैं। अब वो छोटे छोटे पॉलिटिकल सेंटर अपनी अपनी कैपेसिटी में अपनी इकोनॉमी को डेवलप कर रहे होते हैं, और जहाँ आपको इकोनॉमी डेवलप होती हुई नजर आएँगी वहाँ पर आपको art culture डेवलप होता हुआ नजर आएगा। तो जब मौर्य काल में एक सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी थी तो एक मतलब हमें एक ही मतलब एक ही सेंटर से निकलता हुआ art and culture देखने को मिल रहा था। लेकिन गुप्ता पीरियड और गुप्तोत्तर पीरियड यानी पोस्ट गुप्ता पीरियड में हमें जो फ्यूडल ऑर्डर दिखा है इंडिया में, तो हमें छोटे-छोटे जो है वो आर्ट के सेंटर, यानी कि बंगाल एक आर्ट का सेंटर, उज्जैन एक आर्ट का सेंटर, सूरत एक आर्ट का सेंटर, या दक्कन के जो है वो कई सारे शहर आर्ट के सेंटर देखने को मिलते हैं, राइट, वहाँ पर आर्ट डेवलप हो रहा है। और जैसे जैसे आप अर्ली मेडिवल से मिडिवल में एंटर करते हैं, फ्यूडलिज्म अपनी हाइट्स पर पहुँचता है, तो राजपूत स्कूलों में भी, राइट, पहले तो राजपूताना का एक मतलब उज्जैन वाले रीजन में जो है वो आर्ट का सेंटर हमें देखने को मिलता था, फिर वो उज्जैन या आगरा या दिल्ली वाले रीजन में आर्ट का सेंटर देखने को मिल रहा था, राइट, फिर वो बट जाता है, ठीक है। अजमेर एक अलग स्कूल देखने को मिलेगा आपको, आमेर एक अलग स्कूल देखने को मिलेगा, राइट, बूंदी एक अलग स्कूल देखने को मिलेगा, जैसलमेर, बीकानेर, जोधपुर, चित्तौड़, जितने राजपूत आप कहेंगे कि जितने राजपूत ठिकाने उतने आपको जो है वो स्कूल ऑफ पेंटिंग जो है वो लगभग उतने स्कूल ऑफ पेंटिंग आपको डेवलप होते हुए नजर आ जाएँगे, right. So with the increase of feudalism art and culture जो है वो और फैलता गया, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, in the sixteen century there already existed in central India and Rajasthan the primitive art traditions in the form of western Indian and Chaur Panchasika, Chaur Panchasika style, which served as base for the origin and growth of various schools of painting during 17th century. So 16th century का चौर पंचशिका स्टाइल से हमें फर्दर जो है वो पेंटिंग स्टाइल डेवलप होता हुआ नजर आ रहा है। अब ध्यान दीजिए, म्यूराल से मिनिएचर हमें दिखा, ठीक है, म्यूराल से मिनिएचर से अब हमें फर्दर जो है वो राजपूत स्कूल ऑफ पेंटिंग हम देख रहे हैं, ठीक है।
तो सिक्सटीन्थ और सेवनटीन सेंचुरी के बीच की डेवलपमेंट हमें समझनी है, जिसमें हमें चौर पंचशिका स्टाइल से जो है वो फर्दर सेवनटीन सेंचुरी के कई सारी स्टाइल ऑफ पेंटिंग्स डेवलप होती हुई नजर आ रही हैं, राइट। तो हम सबसे पहले तो समझ लेते हैं कि ये चौर पंचशिका स्टाइल है क्या। द चौर पंचशिका स्टाइल या 50 stanzas of thief by the Kashmiri poet Bilhan, बहुत इंपॉर्टेंट। बिल्हण ने चौर पंचशिका एक बेसिकली क्या है, ये एक पोएम है, right, was a favourite theme of Rajput painters. अब ये चौर पंचशिका जो पोएम है इस पर बेस्ड जो पेंटिंग्स बनाई गई उसको चौर पंचशिका स्टाइल कहा गया। और शुरुआत में राजपूत स्टाइल जो है ये चौर पंचशिका, क्योंकि इलेवंथ और ट्वेल्थ सेंचुरी है ना, late eleventh and twelfth century, इसी समय, तो इसी समय फ्यूडलिज्म पीक पर भी है, राजपूत जो है वो ठिकाने बटे हुए हैं। तो जो चौर पंचशिका स्टाइल है यहां से फिर आगे फर्दर फिर दिल्ली सुल्तान आ जाएंगे, फिर मुगल्स आ जाएंगे, उनका इन्फ्लुएंस धीरे धीरे दिखेगा Indian Painting पर या राजपूती पेंटिंग पर। Chaur Panchshika styles are adopted in many other illustrated manuscripts with slight variation in its usage. ये है चौर पंचशिका स्टाइल, ठीक है। The best example of above mentioned are Bhagavad Puran and Geet Govind. Bhagavad Puran और गीत गोविंद को पिक्टोग्राफिकली जब रिप्रेजेंट करने की बात आई तो चौर पंचशिका स्टाइल का इस्तेमाल किया गया। The same style can also be seen in the earliest Rangmala series made in Chhawand by Nasirdi या नसीरुद्दीन। बहुत इंपॉर्टेंट, छवंद जो है वो राजस्थान में एक, अ, प्लेस है चित्तौड़ के आसपास। सो छवंद वाले एरिया में नसीरदी या नसीरुद्दीन ने जो अर्लीस्ट रंगमाला, रागमाला सीरीज क्रिएट करी है वो किस स्टाइल में करी है, ध्यान रखेंगे आप, चौर पंचशिका स्टाइल। चौर पंचशिका स्टाइल शुरू कहां से हुआ? बिल्हण की एक पोएम है, उसको राजपूती पेंटर्स ने जो रिप्रेजेंटेशन शुरू करी उसकी, वही चौर पंचशिका स्टाइल बन गया, राइट। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं राजपूत पेंटिंग्स की। So Rajput painting, the art of independent Hindu feudal states, independent Hindu feudal states, देख रहे हैं आप, ध्यान दीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट मैंने आपको बता दिया, फ्यूडलिज्म किस तरह फैला और कल्चर डेवलप हुआ, right. Was very different from the court art of Mughal emperors. क्यों? क्योंकि मुगल एम्परर्स की कोर्ट आर्ट सेक्युलर थी, क्योंकि वो मतलब जो रिलीजियस रिप्रेजेंटेशन है वो कर नहीं सकते, वो हराम है। तो मुगल आर्ट किस में की थीम्स क्या हुआ करती थी कि जो रॉयल फैमिली है वो क्या क्या कर रही है ना, और रॉयल फैमिली ने अगर कहीं कोई भी इवेंट हुआ है रॉयल फैमिली के जीवन से, राजा मतलब शहंशाह के जीवन से कोई भी इवेंट है, उसको डिपिक्ट किया जाता है और वो पर्शियन स्टाइल पर बेस्ड है, है ना। Whereas Mughal painting was contemporary in style, Rajput traditional, Rajput was traditional and romantic. Mughal painting contemporary यानी बादशाह के जीवन में जो हो रहा है उसको डिपिक्ट किया जाता है। राजपूत पेंटिंग जो है वो ट्रेडिशनल है, ट्रेडिशनल यानी कि जो पुरानी एपिक्स में कहानियां हैं या जो रोमांटिक स्टोरीज हैं, जैसे राधा और कृष्ण की स्टोरीज को डिपिक्ट करना, ठीक है। It developed in, in the sixteenth and early seventeenth centuries and its late period lasted up to 1825. So Rajput period को आप, राजपूत स्टाइल ऑफ पेंटिंग आप सिक्सटीन्थ और सेवनटीन सेंचुरी देखेंगे, लेकिन ध्यान दीजिए, दीजिएगा राजपूत जो, अ, ठिकाने हैं वो तो और पुराने हैं, लेकिन जिस स्टाइल ऑफ पेंटिंग को हम एक्सप्लोर कर रहे हैं या जो अच्छी वेल प्रिजर्व्ड पेंटिंग्स हमें मिली हैं वो सिक्सटीन्थ और सेवनटीन सेंचुरी वाली है। उससे पुरानी भी है, म्यूराल्स के फॉर्म में है, राइट, लेकिन वो बहुत पुरानी है, मिनिएचर के फॉर्म में वो बहुत पुरानी है, सिक्सटीन सेंचुरी से पहले वाली, वो वेल प्रिजर्व नहीं है। लेकिन जिस स्टाइल ऑफ पेंटिंग की हम बात कर रहे हैं, जो, अ, मतलब राजपूत स्टाइल ऑफ पेंटिंग की तरह, अ, मतलब याद रखी जाती है, वो सिक्सटीन सेवनटीन सेंचुरी है। ऐसा क्यों है? क्योंकि मुगल्स के आने के बाद ही राजपूतों का कल्चर जो है वो मुगल्स के अराउंड डेवलप हुआ है, है ना। अकबर ने राजपूतों को जो है वो आपस में लड़वाया भी, लेकिन बांध के भी रखा। उससे पहले दिल्ली सुल्तानों के समय राजपूत जो है वो आपस में झगड़ते रहते थे, और उससे भी पहले बहुत ज़्यादा फ्यूडल ऑर्डर था। आप ये कह सकते हैं कि मुगल एडमिनिस्ट्रेशन की वजह से एक certain degree of centrality Rajput administration में आई थी, क्योंकि पहले की तरह जो है वो ठिकाने बटे नहीं हुए थे, right. Rajput painting is further divided into Rajasthani painting. अब राजपूत पेंटिंग कितनी तरह की, और द स्कूल्स ऑफ राजस्थान, उसके अलावा Central Indian क्योंकि मालवा बुंदेलखंड में भी राजपूत ही हैं, और पहाड़ी पेंटिंग मतलब कि जो उत्तराखंड जम्मू से लेकर हिमाचल प्रदेश की जो पेंटिंग है, right, the art of Himalayan kingdom. तो तीन तरह की हैं राजपूत पेंटिंग्स, ठीक है, एक तो राजस्थान की, दूसरी Central Indian की, तीसरी हिमालय की, राइट। रंगमाला या रागमाला पेंटिंग की बात करते हैं। रागमाला पेंटिंग क्या होती है? These are a series of illustrative paintings from medieval India based on Ragmala और the garland of ragas. Garland मतलब माला, right. Depicting various Indian musical modes called ragas. तो जितने भी राग हैं, जितने भी फेमस राग हैं, उनको पेंटिंग में डिपिक्ट किया गया है, ठीक है, काफी कॉम्प्लेक्स चीज है। They stand as a classic example of amalgamation of art, poetry and classical music in medieval India. ये है जैसे एक, ये एक रागमाला है, राइट। इसमें आप देख रहे हैं ये कृष्ण का रूप है, ठीक, ये राग चित्र डेक्कनी रागमाला। सो रागमाला के भी जो है वो कई फेजेस हैं, क्योंकि जैसे मैंने आपको कहा ना जितने राजपूती स्कूल उन सबने जो है वो रागमाला को फॉलो किया। यानी राजस्थानी रागमाला आपको दिख जाएगी, आपको पहाड़ी राजमाला, ठीक है, आपको Central Indian की राज राग not Rajmala but Central India की रागमाला दिख जाएगी, आपको डेक्कनी स्कूल की रागमाला, मैंने आपको पिछले टॉपिक में डेक्कनी स्कूल की रागमाला के बारे में बताया था, right. So Ragmala paintings were created in most schools of Indian painting starting in 16th and 17th centuries and are today named accordingly as Pahadi Ragmala, right, जो कि हिमालयन रागमाला उस रागमाला है। उसके अलावा राजस्थान और राजपूत रागमाला, डेक्कन रागमाला, मुगल रागमाला, राइट। मुगल्स ने भी जो है वो दक्कनी शासकों ने भी रागमाला रिप्रेजेंट करी है, क्योंकि अकबर की कोर्ट जो है वो सेक्युलर थी काफी, तो अकबर की कोर्ट में हिंदू पेंटर्स भी थे, उसके बाद जहांगीर के कोर्ट में हिंदू पेंटर्स भी थे, उन्होंने रागमाला बनाई है, right. In these paintings each raga is personified by a colour, mood and adverse describing a story, sorry and a verse describing a story of a hero and heroine. So नायक और नायिका हुआ करते हैं हर स्टोरी में, ठीक है, नायक और एक नायिका जो है वो हर स्टोरी में देखने को मिलेंगी आपको। और जिस मूड का राग है, मेलो मूड का राग है तो नीले रंग का, हरे रंग का यूज किया जाएगा, ठीक है। बहुत कठोर राग है, बहुत हार्श है तो आपको darker shades of red, darker shades of brown, darker shades of dark blue, black वगैरह कलर देखने को मिलेंगे। So according to the mood of raga जो है वो पेंटिंग को बनाया जाता है, राइट। इट ऑल्सो एल्यूसिडेट्स, अब किस राग के लिए कौन सा कलर है, किस मूड के लिए कौन सा कलर है, ये हमारा जी एस वन का कॉन्सेप्ट है। हम जी एस वन में जाएंगे, वहां पढ़ेंगे इसे डिटेल में, right. It also elucidates the season and the time of day and night in which a particular raga is to be sung. And finally most paintings also demarcate the specific Hindu deities attached with the raga, like Bhairava, Bhairavi to Shiva, Shri to Devi, right. So Shakti, Shaivism और वैष्णविज्म से जुड़े हुए राग अलग से दिख जाएंगे आपको, ठीक है। सीजन से जुड़े हुए राग अलग से दिख जाएंगे, किस पहर का है, है ना, बिल्कुल पहले पहर का है, दो पहर का है, चौथे पहर का है, सातवें पहर का है, बारहवें पहर का, तो दिन के किस पहर का राग है, ठीक, यानी कि किस टाइम का है ना, सुबह का है, दोपहर का है, शाम का है। सो, अब देखते हैं स्कूल्स ऑफ राजस्थानी पेंटिंग। तो हमें समझ आ गया अभी तक कि हमें जो है वो सभी स्कूल में, सभी लगभग ऑलमोस्ट सभी स्कूल में रागमाला देखने को मिलेंगी, ठीक है। ऑलमोस्ट सभी स्कूलों में हमें दूसरी चीज़ जो है वो क्या देखने को मिलेंगी, उनकी शुरुआत जो है वो कहाँ से होती हुई नजर आएंगी, चौड़ा या चौरा पंचशिखा से डेवलप होते हुए नजर आएंगे। लेकिन रागमाला हमें ऑलमोस्ट हर स्कूल में देखने को मिलेंगी, ठीक है। अब राजस्थानी पेंटिंग की बात करते हैं। राजपूत में राजस्थानी, पहाड़ी और उड़ीसा पेंटिंग्स की बात करेंगे, ठीक है। Rajasthani painting evolved and flourished in the royal courts of Rajputana in India. Obviously, each Rajputana kingdom evolved a distinct style but with certain common features. So, हर एक राजपूताना किंगडम ने अपने अपने जो है वो आर्टिस्ट पेट्रोनाइज किए होंगे, तो हर एक आर्टिस्ट का एक सिग्नेचर स्टाइल होता है, राइट। सो आपको एक डिफरेंस नजर आ जाएगा आमेर और जैसलमेर या आमेर और जोधपुर के पेंटिंग स्कूल्स में, right. In the late 16th century, Rajput art schools began to develop distinctive styles combining indigenous as well as foreign influences such as Persian, Mughal, Chinese and European. So देखिए, सबसे पहले जो ट्रेडिशनल राजपूती स्टाइल्स होंगे, फिर उसमें जो है वो मुगल स्टाइल जुड़ा होगा, ठीक है, मुगल के साथ पर्शियन स्टाइल जुड़ा होगा, कुछ उसमें चाइनीज एलिमेंट्स जुड़े होंगे, और फिर लास्ट में उसमें ब्रिटिश एलिमेंट्स जुड़े होंगे या यूरोपियन, ब्रिटिश कहना गलत रहेगा, यूरोपियन एलिमेंट्स जुड़े होंगे, जैसे कि जो ऑयल पेस्टल या जो ऑयल पेंट्स का इस्तेमाल करके जो पोर्ट्रेट्स बनती हैं, या उसके अलावा जो डेमी गॉड्स और एंजल्स और बोर्क वगैरह जो दिखाई देते हैं हमें पेंटिंग्स में, वो यूरोपियन एलिमेंट्स हैं, है ना। The economic prosperity of commercial community and the revival of Vaishnavism and the growth of Bhakti cult were the major factors that contributed greatly to the development of Rajasthani paintings. 16th 17th century में राजस्थानी पेंटिंग डेवलप क्यों हुई? मैंने आपको बताया ना, अकबर के आ जाने की वजह से सर्टेन लेवल ऑफ सेंट्रलिटी आई राजपूताना में। क्यों? क्योंकि अकबर ने लगभग सभी राजपूताना स्टेट्स को बांध दिया, और अकबर की पॉलिसीज की वजह से जो इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी आई थी, राइट, उससे जो ट्रेड ग्रुप्स हैं राजस्थान के उनको काफी फायदा हुआ, और वो वैष्णविज्म को फॉलो करते थे। तो मैंने आपको हमेशा बोला है कि जब भी ट्रेड, जब भी इकोनॉमी स्ट्रांग होगी तो art and culture में इन्वेस्टमेंट आपको दिखेगा, और जैसे ही इकोनॉमी स्ट्रांग हुई art and culture में इन्वेस्टमेंट हमें होता हुआ नजर आया, और राजपूत जो है वो पेंटिंग डेवलप होती हुई नजर आती है अकबर के शासन काल के बाद या अकबर के शासन काल के दौरान, ठीक है। सेकंड पॉइंट, सेम फेज में भक्ति मूवमेंट जो है वो जोरों शोरों से चल रहा था इससे पहले से भी, लेकिन भक्ति मूवमेंट का असर जो है वो हमें देखने को मिलता है पेंटिंग्स में। क्यों? क्योंकि भक्ति मूवमेंट में जो उन्होंने मतलब, अ, मैसेजेस दिए थे, जैसे कि मीराबाई स्वयं मतलब राजस्थान से निकल कर आती हैं, उसके अलावा तुलसीदास का, श्री चैतन्य का, कबीर का, रामानंद का, रामानुज, इन सब के इन्फ्लुएंस हमें देखने को मिलेंगे, ठीक है। In the beginning this style was greatly influenced by religious followers like Ramanuj, Mirabai, Tulsidas, Shri Chaitanya, ठीक है। इन्होंने जो भजन लिखे या भजन गाए उनके, मैंने बोला ना क्योंकि पोएम्स को पिक्चर में रिप्रेजेंट किया गया है, तो मीराबाई, स्वयं मीराबाई की कई पेंटिंग्स हमें देखने को मिलती हैं कि वो कृष्ण के मतलब ध्यान में जो है वो गा रही हैं, राइट। सो मीराबाई और कृष्ण को डिपिक्ट करती हुई हमें कई पेंटिंग्स देखने को मिल जाएंगी। नॉट जस्ट दैट, मतलब अदर ये जो, अ, पर्सनैलिटीज़ हैं, इन्होंने जितने भी भक्ति मूवमेंट में जो भी इनके मैसेजेस रहे, जो भी इनके भजन वगैरह रहे, उनको पिक्टोग्राफी के लिए रिप्रेजेंट किया गया है पेंटिंग्स के जरिए, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट, ये देखिए आपको जो है वो मतलब नृत्य करती हुई नजर आएंगी। अब एक एक स्कूल को देखते हैं। सबसे पहले आमेर जयपुर के स्कूल की बात करते हैं। These paintings show strong influence of Mughal art, obviously क्योंकि आमेर या जयपुर जो है वो सबसे पहला राजपूती राजा था, राज्य था जो मुगल्स के साथ जुड़ गया। However at the same time Mughal art का इन्फ्लुएंस कहने का मतलब ये कि इनके जो शासक हैं, ठीक है, जो भारमल वगैरह जो शासक हैं, ठीक है, इन सब के हमें फारसी पोर्ट्रेट, फारसी फॉर्म में जो है वो पोर्ट्रेट देखने को मिलेंगे, ठीक है। However, at the same time, the bold compositions and the use of abstractions reflected regional characteristics, right? साथ ही साथ हमें बोल्ड कॉम्पोजिशंस यानी कि जो, अ, मतलब जैसे ये लड़कियां हैं नाचती हुई, ठीक है, इस तरह के आपको जो है वो मुगल आर्ट में नहीं देखने को मिलेगा, राइट। तो ये आमेर स्कूल में, so Amer school of, uh, Rajput paintings में आपको एक बैलेंस दिखेगा मुगल आर्ट और राजपूत पेंटिंग्स का, ठीक है, राजपूत आर्ट का। In eighteenth and early nineteen century saw Rajput paintings illustrating episode from life of Krishna, ठीक है, एटीन्थ नाइनटीन सेंचुरी में कृष्णा की लाइफ और कृष्ण और राधा की जो लीला है उनको डिपिक्ट किया जाता है। The other popular themes of nineteen century were Ragmala and devotional subjects, right. So Amer में भी, आमेर स्कूल में भी आपको राजमाला दिखेगा, आमेर स्कूल में कृष्णा आपको दिखेगा, और उससे पहले आमेर स्कूल में मुगल एलिमेंट्स जो हैं वो मौजूद थे, ठीक है। तो यहां पर याद क्या रखना है जीएस वन के लिए, राजपूत स्कूल आमेर और जयपुर, राइट, इन्फ्लुएंस किसका, मुगल वैष्णविज्म और रागमाला। नेक्स्ट आ गया Bikaner. Apart from Mughal style, the paintings of Bikaner also reflect marked influence of Deccan paintings. अब बीकानेर का कैरेक्टरिस्टिक क्या है, मुगल स्टाइल का इन्फ्लुएंस है, राइट, यानी कि फारसी Persian style of miniature painting देखने को मिलेगी, और second Deccani style of painting देखने को मिलेगी, दोनों का इन्फ्लुएंस है। During the late eighteen century city started showing conservative Rajputi styles या Rajput styles with smoothness and abstractions. However, they were devoid of any pomposity and flamboyance. Pomposity and flamboyance जैसी आपको देखने को मिलेगी अन्य राजपूती आर्ट में या डेक्कनी आर्ट में भी। मतलब जैसे कि मैंने आपको बताया था ना, कोर्ट में लड़कियां नाच रही हैं और गोल्ड का इस्तेमाल किया गया है, सो इस तरह की फ्लैम्बॉयंस जो है वो आपको बीकानेर स्कूल में नहीं देखने को मिलेगी। रिलेटिवली सटल आपको थोड़ा सा बीकानेरी स्कूल देखने को मिलेगा, लेकिन डेफिनेटली मुगल और डेक्कनी आर्ट, फिर उस लेटर पार्ट में रागमाला आपको बिल्कुल बीकानेर स्कूल में भी देखने को मिलेगा, और वैष्णविज्म का इंपैक्ट भी आपको बीकानेर स्कूल में देखने को मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं Bundi. Originated in Bundi around late sixteen century and reflects huge Mughal impact. So Bundi में भी क्या है, मुगल इंपैक्ट है, right. Wall paintings dating back to reign of Rao Ratan Singh are good examples of Bundi style of painting. So Bundi style में वॉल पेंटिंग्स यानी मुराल्स भी देखने को मिल रहे हैं हमें। Time of Rao Chhatrasal and Bhav Singh saw great emphasis on court scenes and themes. Bundi painting में आपको कोर्ट सीन देखने को मिल रहे हैं, then again it is an influence of Mughal art, right. Other themes included based on nobles, lovers और लेडीज, ठीक है। सो मुगल इंपैक्ट भी है और थोड़ा सा रागमाला इंपैक्ट भी है आपको, ठीक है। मुगल इंपैक्ट और रागमाला दोनों आपको बूंदी स्टाइल में नजर आएगा, ठीक है। That is Bundi Rajputi school. उसके बाद कोटा राजपूती स्कूल में देखते हैं। Kota paintings to look very natural in their appearance and are calligraphic in their execution. So calligraphic मतलब बहुत ही डिटेल और बहुत कैलीग्राफी होता है ना, बहुत सुंदर से बनाया गया है। सो कोटा स्कूल जो पेंटिंग है वो बहुत सुंदर है। The reign of Jagat Singh saw vivacious colours and bold lines being used in portraitures. So portraits आपको कोटा स्कूल में पोर्ट्रेट्स डेवलप होती हुई नजर आएंगी, ठीक है। विद द अराइवल ऑफ, लेकिन 1658 से 1684 है, दैट मींस मुगल इन्फ्लुएंस है पोर्ट्रेट में, right. With arrival of Arjun Singh the painting started depicting males with a long hooked nose. Long hooked nose की मतलब समझ रहे हैं, ये है एक लॉन्ग इस तरह जो है वो ऐसी लॉन्ग हुक्ड नोज की तरह जो है मतलब लॉन्ग लॉन्ग हुक्ड नोज दिखानी जो है वो शुरू करी इन्होंने। मैंने आपको बताया था कि ये जो नोज है ना, इसका काफ़ी बड़ा इन्फ्लुएंस रहता है। इस नोज से पता चल जाता है कि या, मतलब किस रेशियल बैकग्राउंड का व्यक्ति है। और राजपूतों में आप जितनी भी पेंटिंग्स देखेंगे ना, ठीक है, मेजॉरिटी आपको रॉयल फैमिली जो है वो पॉइंटेड नोज वाली नजर आएंगी, राउंड नोज वाले नहीं नजर आएंगे। Majority royal families, be it राजपूतों की हो या मुगल्स की हो, आपको कोई भी मैक्सिमम जो है वो राउंड नोज का नहीं नजर आएगा, ठीक है। तो ये नोज की क्या कहानी है आपको आगे मैं समझाऊंगा, ठीक है, जब हम सोसाइटी वाले पार्ट को पढ़ेंगे या ऑप्शनल वाले पार्ट में पढ़ेंगे, right. Eighteenth century was also the time for hunting scenes, ragmalas and portraits as the theme. So eighteenth century तक आते आते यूरोपियन एलिमेंट जो है वो आपको आता हुआ नजर आ जाएगा कोटा आर्ट में, और रागमाला इंट्रोड्यूस हो जाएगी। Ram Singh second ordered the depiction of worship, hunting, darbar and possessions in painting. तो राम सिंह सेकंड पोर्ट्रेट्स बनने लगे ऑयल पेस्टल के, ठीक है। तो यूरोपियन एलिमेंट खासतौर पे ब्रिटिशर्स का, फ्रेंच आर्ट का एलिमेंट जो है वो आपको राम सिंह सेकंड के टाइम में देखने को मिल जाएगा, कोटा के शासक। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, राइट। नेक्स्ट है, नेक्स्ट स्कूल और जो कि बहुत इंपॉर्टेंट स्कूल है वो है किशनगढ़।
It is basically a fusion of Mughal and regional style. The most common theme of this style consists of depiction of love between Krishna and Radha. So Krishna और राधा के बीच में जो प्रेम है उसको डिपिक्ट किया जाता है। Other popular themes Sawant Singh, Shahnama, court scenes etcetera. So Mughals से इन्फ्लुएंस है तो कोर्ट सीन्स तो देखने को मिलेंगे ही। कृष्ण Kishangarh school is best known for Bani Thani, बहुत इंपॉर्टेंट। ये सवाल UPSC ने पूछा भी है कि बनी ठणी जो है वो किस स्कूल से जुड़े हुए है, तो किशनगढ़ स्कूल से। सो किशनगढ़ के जो शासक हैं उनकी आप ये कह लीजिए कि उनकी उनके मतलब हरम में एक महिला थी, इस तरह पुट किया जाए, ठीक है, जिनको बनी ठणी कहा जाता था कि वो बहुत बन ठन के रहती थी और उनको राधा के रूप में रिप्रेजेंट किया गया है, right. With the demise of Sawant Singh was the ruler and his leading painters, this school lost its glory and started breaking down, right. Mistress कहते हैं, mistress is the word. So ये बनी ठनी पेंटिंग ऑफ किशनगढ़, ये काफी फेमस पेंटिंग है, ये रिप्रेजेंट किया गया है जो किशनगढ़ के शासक है उनकी मिस्ट्रेस को राधा के रूप में रिप्रेजेंट किया गया। और कई ऐसे राधा और किशन की मतलब पेंटिंग्स बनाई गई है जो कि रिप्रेजेंट किया जाता है कि सावंत सिंह और बनी ठनी है एक साथ, ठीक है। नेक्स्ट आएगा आपका Central Indian का, तो Central Indian के आ गए Malwa. One of the most conservative Rajput painting school of seventeen century. Conservative कहने का मतलब ये कि बहुत ज्यादा जो है वो ट्रेडिशनल तरीकों से जुड़ा हुआ है। Malwa was highly influenced by conservative है, that means शुरुआत कहां से हुई है राजपूत पेंटिंग्स की, ठीक है, सो चौर पंचशिका स्टाइल से जुड़ा हुआ है। तो मालवा स्कूल बहुत इंपॉर्टेंट है ये। मालवा स्कूल जो है वो चौर पंचशिका स्टाइल से सबसे अंत तक जुड़ा रहा। बाकी स्कूल्स भी थे लेकिन वो शुरुआती फेज में थे। मालवा को कंजर्वेटिव इसलिए कहा क्योंकि वो अंत तक अपनी रूट्स से जुड़ा हुआ है, है ना। The emphasis was laid on strong colours and bold lines. At times one can also observe a remote Mughal influence on these paintings. So Mughal influence तो स्टिल है ही मालवा पर, क्योंकि मालवा मुगल प्रोविंस रहा है, ठीक है। नेक्स्ट बात करें मारवाड़ की। The earliest example of Rajasthani paintings of Marwar is the Ragmala, which was painted in Pali in 1623. ठीक, 1623 राजस्थानी पेंटिंग मारवाड़ की रागमाला थीम पर बेस्ड है, ठीक है। इन द, अब ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। In eighteen century the most common themes included the portraitures of nobles on horses in darbar scene. Eighteen century तक आते आते राजपूत और यूरोपियन इन्फ्लुएंस चढ़ गए इन पर, right. With the arrival of artists like Dalchand, Marwar paintings also started reflecting Mughal influence. Mughal influence भी दिखा, बट आफ्टर मुगल्स ने जो है वो कंट्रोल किया। दलचंद कहाँ से आए?
जहांगीर के समय के बाद, राइट, जहांगीर के समय और उसके बाद के जो पेंटर्स हैं उनका जो है वो मतलब वो मुगल कोर्ट से आए और साफ-साफ हमें मारवाड़ कोर्ट में उनका इन्फ्लुएंस देखने को मिलता है। मेवाड़ की बात करें, concentrated on the conservative style, trying to avoid the dominance of Mughals. So Mewar जो है वो trying to avoid the dominance of Mughal, important point. Characterized by simple bright color and direct emotional appeal. So Mughal influence अगर नहीं है तो वही पुराना जो है वो रागमाला या ट्रेडिशनल स्टाइल जो है मतलब उसी को ही फॉलो कर रहे हैं वो। The earliest dated example comes from Ragmala musical modes series painting in 1605 at Chawand, an early capital of the state. So Mewar की अर्ली कैपिटल छावंद से है वो आपको देखने को मिलता है। तो मेवाड़ ऑब्वियसली थोड़ा सा दूर रहने की कोशिश कर ही रहा है क्योंकि मेवाड़ का कॉन्फ्लिक्ट, कॉन्फ्लिक्ट जो है वो मुगल्स से जनरेशंस का कॉन्फ्लिक्ट है, तो मेवाड़ अपने आप को मुगल्स से अलग रखने की, मुगल्स के डोमिनेंस से अलग रखने की कोशिश तो कर ही रहा है, ठीक है। तो हम जानते हैं हुमायूं बाबर के समय से ही मेवाड़ का कॉन्फ्लिक्ट जो है वो चल रहा है मुगल्स के साथ। One can observe heavy similarity with the Chaur Panchshikha style. So अगर ट्रेडिशनल है, अगर ट्रेडिशनल स्टाइल है तो किससे जुड़ा होगा? चौर पंचशिखा। सो मालवा और मेवाड़ ट्रेडिशनल है, चौर पंचशिखा से जुड़े हुए हैं, ठीक है। Especially the flatness and flatness, the bright colors and even common motifs. Towards the end of 17th century and the early 18th century, Mewar style saw a revival and late 19th century again witnessed its decline. So 17th और 18th century में रिवाइवल हुआ, 19th century में मेवाड़ जब ऑलमोस्ट राजपूतों के कंट्रोल, सॉरी ब्रिटेन के कंट्रोल में था तो डिक्लाइन हो गया, जो ट्रेडिशनल स्टाइल है उसका डिक्लाइन हो गया और वो ऑयल पेस्टल्स आ गए। सो आप ये कह सकते हैं कि मेवाड़ वो जुझारू लोग हैं, ठीक है, महाराणा प्रताप का मेवाड़ वो जुझारू लोग हैं जो मुगल्स से, मुगल्स के डोमिनेंस से अपने आप को इतना बचा के रखा उन्होंने कि पेंटिंग्स तक जो है वो, पेंटिंग्स तक में उन्होंने मुगल इन्फ्लुएंस नहीं आने दिया, right. From the mid nineteen century to mid twenty century it continued as a court art. Next बात करते हैं राजपूत स्कूलों में, तो राजपूतानी देख लिए हमने, कोटा के, बूंदी के, मालवा के, आमेर के, बीकानेर के, मेवाड़ के, मारवाड़ के। अब बात करते हैं राजपूतानी पहाड़ी स्कूल। सो पहाड़ों में राजपूत हैं तो बिल्कुल, अ, जब फ्यूडलिज्म बढ़ा और बहुत सारे राजपूत राज, क्योंकि देखिए, अ, जो मनुस्मृति के कुछ एक ऐसे वर्जन फॉलो किए जाते हैं जहां पर केवल और केवल ज्येष्ठ पुत्र को सभी संपत्ति मिलती है और जो छोटे पुत्र होते हैं ना उनको संपत्ति नहीं मिलती, ठीक है, उनको ज्येष्ठ पुत्र के अंद-, अंडर रहकर काम करना पड़ता है।
तो बहुत सारे ऐसे राजपूत राजा हैं, बहुत सारे ऐसे राजपूत मतलब जो छोटे बेटे रहे होंगे, उनको ऐसा लगा होगा कि नहीं मुझे भी शासन करना है, तो वो प्लेन्स से अपने खुद के राज्य एस्टेब्लिश करने के चक्कर में पहाड़ों वाले एरिया में मूव कर गए, और इसीलिए राजपूत जो कल्चर्स है वो हमें पहाड़ी क्षेत्र में डेवलप होता हुआ नजर आता है, right. So this is one reason, और भी बहुत सारे कारण हैं, लेकिन एक ये बहुत इंपॉर्टेंट रीजन है, ध्यान रखना है आपको कि प्रीमोजेनिचर के कानून ऐसे थे मनुस्मृति के अकॉर्डिंग कि केवल ज्येष्ठ पुत्र को सारी संपत्ति चली जाती थी, तो जो छोटे लड़के होते थे उनके हाथ में कुछ नहीं लगता था, तो वो अपने सपोर्टर्स को लेकर पहाड़ों की तरफ कूच कर देते थे, वहां जाके एक नया राज्य एस्टेब्लिश कर लेंगे, ठीक है। The Pahadi region comprises the present state of Himachal Pradesh, some adjoining areas of Punjab and the area of Jammu and Kashmir state and Garhwal in Uttarakhand. तो जम्मू, हिमाचल और गढ़वाल, ठीक है, गढ़वाल कुमाऊं यानी उत्तराखंड। The whole of this area was divided into small states ruled by Rajput princes and were often engaged in warfare. ठीक है, सो जम्मू, चंबा, कुल्लू, कांगड़ा, मंडी, मैं आपको बता दूं एक मैप में, अगर यहाँ पर नेक्स्ट मैप हो, These states were centers of great artistic activity from later half to the 17th, nearly to the middle, uh, nearly the middle to the 19th century, right? So देखिए कश्मीर हो गया, जम्मू, जम्मू के नीचे चंबा, चंबा के साइड में लाहौल, इधर लद्दाख, चंबा के नीचे कांगड़ा, के नीचे बिलासपुर, मंडी, सुकेत और फिर सराहन, और इधर कौन सा होगा कुल्लू, लाहौल के आगे यहाँ जो है वो स्पीति, राइट, और इधर कुमाऊं और फिर गढ़वाल, ठीक है, और नीचे मतलब इन्हीं का ही एक्सटेंशन जो है वो ये हिमालय वाला रीजन है, और इन्हीं राज्यों के एक्सटेंशन जो है वो आपको प्लेन वाले पंजाब वाले रीजन में देखने को मिल जाएंगे, ठीक है, यहाँ पर पंजाब वाला रीजन है इधर। तो ये कुछ पहाड़ी राज्य हैं मुख्य। इन पहाड़ी राज्यों में से बड़ी कुछ ऐसी शक्तियां हैं जैसे जम्मू, चंबा, कांगड़ा, बिलासपुर, राइट, ये मंडी सुकेत, ये कुछ बड़ी ऐसी शक्तियां हैं जिन्होंने पेट्रोनाइज किया आर्टिस्ट को। इनकी इतनी औकात हो गई कि ये पेट्रोनाइज कर लें आर्टिस्ट को, राइट। औकात कहने का मतलब इतना इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो गया इनका कि ये आर्टिस्ट को पेट्रोनाइज करके एक स्पेसिफिक स्कूल ऑफ जो है वो आर्ट डेवलप कर सके, राइट। देखते हैं तो इस तरह की, तो मेन थीम आपको साफ साफ दिख रहा है, राधा और कृष्ण जो है वो मेन थीम आपको दिख जाएंगे, राइट। सबसे पहले देखते हैं Basholi school of art. Basholi जो है वो जम्मू से लगता हुआ एरिया, जम्मू और चंबा से लगता हुआ area. The earliest centre of painting in Pahari region was Basholi. So earliest centre जो है वो बशोली स्कूल ऑफ आर्ट से, बशोली स्कूल ऑफ पेंटिंग से आप कह सकते हैं कि बाकी सारी पहाड़ी पेंटिंग निकली है, ठीक है। Was Basholi where under the patronage of Raja Kripal Kripal, an artist named Devidas executed miniatures in the form of Rasam Jari illustration in 1694। So बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। राजा कृपाल, बशोली के राजा कृपाल, और आर्टिस्ट का नाम है देवीदास, और फॉर्म क्या है, रस्म जारी इलस्ट्रेशन। तो रस्म जारी इलस्ट्रेशन बेसिकली क्या है, ये मिनिएचर इलस्ट्रेशन है, ठीक है। तो मिनिएचर पेंटिंग के फॉर्म में शुरुआत होती है बशोली स्कूल ऑफ आर्ट की। The Basholi style of painting is characterized by vigorous and bold lines. Strong glowing colors are used in paintings. Basholi style spread to various neighboring states and continued till middle of 18th century. So Basholi style जो है वो जम्मू, चंबा, कांगड़ा में फैल गया और फिर उससे आगे डेवलप हुआ, राइट। नेक्स्ट बात करते हैं गुलेर। अब कांगड़ा के जस्ट पड़ोस में ही है, कांग जो मतलब कांगड़ा जो स्टेट है उसके जस्ट पड़ोस में गुलेर स्टेट है, राइट। गुलेरिया वाला रीजन जो है। The last phase of Basholi style was closely followed by Jammu group of paintings, mainly consisting of portrait of Raja Balwant Singh of Jasrota, a small place near Jammu, by Nain Sukh, an artist who originally belonged to Guler. So यहाँ से गुलेर स्कूल डेवलप हो रहा है। देखिए बशोली स्कूल खत्म कैसे होता है, राजा बलवंत सिंह की पोर्ट्रेट्स के साथ, जो कि कहाँ के हैं, जसरोटा के हैं, ठीक है। ये बिल्कुल कांगड़ा और जम्मू के बॉर्डर पर रीजन है जसरोटा। और नैन सुख नाम का एक आर्टिस्ट बनाता है इस पोर्ट्रेट को, जो कि गुलेर के रीजन से है। सो काफ़ी कंफ्यूजिंग। अगर आप हिमाचल प्रदेश के हैं, अगर आप हिमाचल के स्टूडेंट हैं, एचएस के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, तो आपके लिए तो ये पॉइंट्स डिलाइट होंगे। जैसे मैं हिमाचल प्रदेश का हूँ तो मैं बहुत कंफर्टेबल हूँ इन सब नामों के साथ, क्योंकि ये मेरे ही रीजन के, मैं अच्छे से जानता हूँ कि कहाँ पर कौन सा रीजन है, राइट। तो I am very confident and very fluidic with this. अगर आप राजस्थान के हैं तो आप बीकानेर, कोटा, उन सब के साथ, तो वैसे बीकानेर, कोटा, मारवाड़, मेवाड़, आमेर, बीका, जोधपुर, ये सारे कहाँ हैं, ये ओवरऑल हम सभी जानते ही हैं ना। मालवा, बुंदेलखंड, उड़ीसा, ये, ये सब कहाँ हैं। लेकिन हिमाचल प्रदेश के बहुत छोटे-छोटे रीजन है, बहुत माइन्यूट रीजन है। तो अगर आप पंजाब सिविल सर्विस के लिए तैयारी कर रहे हैं, जम्मू सिविल सर्विस के लिए तैयारी कर रहे हैं, हिमाचल सिविल सर्विसेज के लिए तैयारी कर रहे हैं, या उत्तराखंड सिविल सर्विसेज के लिए भी तैयारी कर रहे हैं, तो इन सारे रीजन्स के बारे में आप लोग जानते हो, ठीक है। बाकी सभी स्टूडेंट्स को मैं एक्सक्यूज़ करूंगा, अ, मैं उनको हाईली रेकमेंड करूंगा कि Special Classes में आए, जहां पर मैं आपको मैप्स के जरिए सारी चीज़ें दिखाऊंगा, right. He worked both at Jasrota and at Guler. The colours used are soft and cool. The style appears to have been inspired by naturalistic style of Mughal painting and marking a departure from Basholi art. So जो बशोली आर्ट है वो ट्रेडिशनल आर्ट है, ठीक है, है वो मिनिएचर रिप्रेजेंटेशन।
लेकिन गुलेर आर्ट जो है वो आपको साफ-साफ उसमें मुगल इन्फ्लुएंस देखने को मिल जाएगा। तो गुलेर आर्ट के साथ आप मुगल इन्फ्लुएंस जो है वो जोड़ेंगे, ठीक है। The finest group of miniature in the Pahadi region also include the famous series of Bhagavata, the Geet Govinda, the Bihari Satsai, the Brahmasa and the Ragmala painted in 1706। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, गुलेर या पहाड़ी पेंटिंग का, पहाड़ी पेंटिंग्स में जो है वो आपको मुख्य भगवता से जुड़ी हुई, उसके अलावा गीत गोविंद से जुड़ी हुई, बिहारी सतसाई से जुड़ी हुई। सो बेसिकली ये सारी, और मेन थीम क्या है, राधा कृष्ण, ठीक है। भगवता या गीत गोविंदा से जुड़े हुए आपको जो है वो राधा कृष्ण से रिलेटेड, बिहारी सतसाई जो है सब राधा कृष्ण से जुड़ी हुई आपको डिपिक्शंस देखने को मिलेंगी, ठीक है। Guler portraits together with Bhagavata and other series have been grouped under a common title Guler style on the basis of style of Guler portraits. Guler style की एक अलग कैरेक्टरिस्टिक क्या है, आप कैसे कहेंगे कि डिस्टिंक्टिव कैरेक्टरिस्टिक क्या है? सो गुलेर पोर्ट्रेट्स जो है वो डिस्टिंक्टिव कैरेक्टरिस्टिक है, राजाओं की पोर्ट्रेट्स जो बनाई गई, right. The style of these paintings is naturalistic, delicate and lyrical. The female in these paintings are delicate with well modeled faces and small and slightly upturned nose and hair done minutely. तो वुमेन को बहुत डेलिकेटली जो है वो ड्रॉ किया गया है, उनकी बॉडी को बहुत सॉफ्ट दिखाने की कोशिश की गई है, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट स्टाइल आता है पहाड़ी में, वो है कांगड़ा। अब ये बशोली और गुलेर, ये बशोली और गुलेर डेवलप होते हुए कांगड़ा स्कूल ऑफ आर्ट में आ गए, और कांगड़ा स्कूल ऑफ आर्ट जो है वो सबसे हाइट्स तक गया है, ठीक है। क्यों? राजा संसार चंद की वजह से, क्योंकि सिक्सटीन सेवनटीन और फिर, फिर बाद में एटीन्थ सेवन सेंचुरी के सबसे स्ट्रॉन्ग शासक जो हैं वो कांगड़ा रीजन के संसार चंद निकले, ठीक है। तो संसार ऑब्वियसली जो शासक सबसे स्ट्रांग होगा, that mean उसकी इकोनॉमी सबसे ज़्यादा स्ट्रांग थी, तो उसका art and culture भी सबसे ज़्यादा स्ट्रांग रहा होगा, राइट। सो कहीं ना कहीं पहाड़ी स्टाइल ऑफ पेंटिंग जो है वो सिनोनिमस हो जाता है कांगड़ा स्टाइल ऑफ पेंटिंग, लेकिन आपको इतना वेग सिनोनिमिटी नहीं क्रिएट करनी, आपको ध्यान रखना है कि बशौली अलग है, गुलेर अलग है, कांगड़ा अलग है, ठीक है। आप ये कह सकते हैं कि बशौली से गुलेर डेवलप हो रहा है और गुलेर से कांगड़ा, राइट। अब कांगड़ा वाला रीजन हम जानते हैं जहांगीर के कंट्रोल में आया था, that means Mughal influence Kangra वाले पेंटिंग में आपको देखने को मिल जाएगा, right. The Guler style was followed by another style of painting termed as Kangra style, representing the third phase of Pahadi painting in the last quarter of 18th century. Kangra style developed out of Guler style. ध्यान रखिएगा, बशौली से गुलेर डेवलप हो रहा है और गुलेर से कांगड़ा डेवलप हो रहा है। It possesses the main characteristic of later style like the delicacy of drawing and quality of naturalism. So Guler में जो नेचुरलिस्टिक पोर्ट्रेट जो क्रिएट किया जाता था और जो सॉफ्ट कलर्स का इस्तेमाल किया जा रहा है, यानी सॉफ्ट कलर्स का मतलब समझ रहे हैं, बहुत भड़कीले, बहुत चटक, मतलब समझ रहे हैं, बहुत लाइट येलो, लाइट ग्रीन का यूज नहीं किया जा रहा, बहुत सटल सॉफ्ट कलर्स का यूज किया जा रहा है, राइट। ये है देखिए कांगड़ा पेंटिंग, इसमें आपको साफ साफ दिख रहा है कि महिलाओं को कितना डेलिकेट रिप्रेजेंट किया जाता है और सॉफ्ट कलर्स हैं, इन कलर्स को आप सॉफ्ट कह सकते हैं। देख रहे हैं कोई भी कलर आपको ऐसा नहीं है कि hitting right in eye, right, चुभता हुआ कोई कलर नहीं है। So these are soft colours. और नेचर को देख रहे हैं आप क्लियरली, जो आस पड़ोस में जिस तरह के पेड़ होंगे कांगड़ा वाले रीजन में, उसको रिप्रेजेंट करने की कोशिश की गई है, ठीक है। The name Kangra style is given as there are identical in style to the portrait of Raja Sansar Chand of Kangra. In these paintings, faces of women in profile have the nose almost in line with forehead. The eyes are long and narrow and chin is sharp. So आप ध्यान से देखेंगे, ठीक है, जो नाक है आपको फोरहेड के साथ जुड़ती हुई, फोरहेड के साथ आगे आगे बढ़ती हुई नजर आएंगी नाक हर एक पोर्ट्रेट में, ऑलमोस्ट हर एक पोर्ट्रेट में आपको नाक जो है वो फोरहेड के साथ आगे बढ़ती हुई नजर आएंगी और आईज जो है वो आपको बड़ी और शार्प देखने को मिलती है, ठीक है। ये कैरेक्टरिस्टिक है किसकी, कांगड़ा स्कूल ऑफ आर्ट की। There is however no modelling of of figures and hair is treated as flat mass. So मतलब जैसे कि आपको अगर आप डेकनी स्कूल में देखेंगे तो महिलाओं को बहुत लंबा दिखाया गया है, राइट, स्लेंडर दिखाया गया, बहुत पतली कमर उनकी दिखाई गई है, या उसके अलावा उनके ड्रेस पर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया गया, उनके बालों को बहुत केयरफुली बनाया गया। अगर आप मुगल आर्ट में भी देखेंगे तो बालों को, औरतों के बालों को बहुत केयरफुली बनाया जाता है, ऐसा कांगड़ा स्टाइल में नहीं देखने को मिलेगा आपको, right. Kangra style continue to flourish at कहाँ कहाँ पर, कांगड़ा में, गुलेर में, बशोली में, चंबा, जम्मू, नूरपुर, गढ़वाल एटसेट्रा। सो कांगड़ा, बशोली के बाद गुलेर डेवलप हुआ, गुलेर के बाद कांगड़ा, लेकिन फिर इसीलिए कांगड़ा आर्ट को पहाड़ी आर्ट के साथ सिनोनिमस कह दिया गया, क्योंकि फिर यह जो कांगड़ा आर्ट डेवलप हुआ है यही फिर बाकी रीजन में, चंबा में फैला हो, जम्मू में फैला हो, नूरपुर वाले रीजन में, ठीक है, या उसके अलावा गढ़वाल तक फैला हो, यही कांगड़ा स्टाइल जो है वो आगे फैला।